उतर भारत में कोहरे का प्रहोब लगातार जारी है। रात को तकरीबन धाई बिजे के आसपास जो जानकारी सामने आ रही है कि ये एक्सिडेंट इसका हुआ है और देख सकते हैं कि डिवाइडर से चड़ गया ये डिवाइडर के ऊपर चड़ गया है हलांकि इसमें अभी फिलाल कोई casualty जो है उसकी खबरे नहीं सामने आ रही है लेकिन जो ये हाथसा था है वो और भी ज़्यादा बड़ा हो सकता था क्योंकि इस रोड से इस डंपर है वो चड़ कर दूसरी रोड पर आ गया और गनीमत ये रही कि इस रोड से कोई गाड़ी नहीं आ रही थी उस वक्त और यही वज़ा है कि जो हाथसा है वो नॉर्मल ये बताइए किस तरह से हो गया हाथसा दूंद के वाज़ा से हो गया क्या दिखा नहीं आगे डिवाइडर नहीं दिख रहा था तो यहीं साफतोर से कहना है कि हाथसा तो हुआ है लेकिन जो चोटे हैं वो किसी को नहीं लगी है और साफ तोर से देख सकते हैं कि आगे का जो शीशा है वो पूरी तरीके से चकना चूर हो चुका है और साथी जो आगे का हिस्सा है वो पूरी तरीके से टूर चुका है और इसके उपर साफ तोर से देख सकते हैं क अंदर बैठे जो लोग हैं उनको चोड लग सकती थी लेकिन गरीमत यह रही कि इसमें चोड जो है वो काफी नहीं लगी है लेकिन आगे का जो हिस्सा है वो पूरी तरीके से डैमेज हो चुका है जाहिर तोर पर जो कोहरा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और इस तरीके क स्थिती है वो और भी जैदा जो है वो खराब होगी तो इसमें यही हिदायत दी जाती है कि अगर आप सड़क पर निकलते हैं तो तमाम जो अपनी लाइट्स हैं अपनी पारकिंग लाइट के साथ साथ जो येलू लाइट है उसको जला कर रखें कि इस तरीके के एक्सिडे ना हो क्यामरें ललित के साथ तिवान चुमल होतरा टोटल न्यूज दिली